Hello guys, welcome to Quant Study. अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आपको डेली वीडियोस प्रोवाइड कर रहे हैं आने वाले jk BANK exam के लिए। तो गाइस, इस लेक्चर में आज हम करेंगे SIMPLIFICATION की ट्रिक्स, बेसिकली MULTIPLICATION। जो MULTIPLICATION की जो ट्रिक्स होंगी, नॉर्मल ट्रिक्स होंगी, कुछ भी इसमें ऐसा नहीं होगा, कॉम्प्लिकेट नहीं होगा इस वीडियो में। और इससे पहले मैंने नंबर सीरीज़ के कुछ पार्ट बताए हैं, नंबर सीरीज़ के कुछ लेक्चर्स, आप उन्हें देखिए। मैंने बिल्कुल बेसिक से नंबर सीरीज़ के क्वेश्चंस करवाए हैं, बेसिक से मॉडरेट लेवल के, और नंबर सीरीज़ की आगे भी वीडियोस आती रहेंगी। जो जो मुझे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगते हैं नंबर सीरीज़ के, जो प्रीवियस एक हमारी जो अप्रोच आती है वो नंबर्स आते हैं जो हंड्रेड के अराउंड होंगे, जो टू हंड्रेड के अराउंड होंगे, जो थ्री हंड्रेड के अराउंड होंगे। जब उनकी MULTIPLICATION करनी हो तो हमें क्या करना चाहिए। नंबर जैसे दिया हो वन ज़ीरो नाइन और वन ज़ीरो सिक्स, तो उनको हम ब्रेक कर लेंगे। उनको हम कैसे ब्रेक करेंगे, वो हंड्रेड के साथ कितने एडिशन में है। तो वन ज़ीरो नाइन को मैं क्या लिखूंगा, हंड्रेड प्लस नाइन, और वन ज़ीरो सिक्स को लिखा हंड्रेड प्लस सिक्स। तो देखिए इसमें थोड़ा सा आपको ट्रिक ये वाली याद कर लेना, क्योंकि ये आपको काफ़ी यूज़फुल होती है। ये स्क्वायर्स में भी आप लगा सकते हो, जो हंड्रेड के अराउंड स्क्वायर्स होते हैं उनके पास, उनमें ये करने में आप यूज़ कर सकते हो। देखिए कैसे। तो फर्स्ट पार्ट में मैं क्या करूँगा, फर्स्ट नंबर था मेरा जैसे one zero nine hundred, base क्या बना इनका हंड्रेड, हंड्रेड बेस बना, और डिफरेंस कितना आया प्लस नाइन और प्लस सिक्स का हंड्रेड से, ठीक है, क्योंकि hundred plus nine hundred plus six. उसके बाद देखिए क्या करना है यहाँ पे, इस स्टेप के बाद उसके बाद हम करेंगे जो भी मेरा बड़ा नंबर होगा ना उसके साथ जो दूसरे का डिफरेंस आएगा हंड्रेड से उसको ऐड कर देंगे, ठीक है। वो हमने कहाँ लिखा, फर्स्ट स्टेप में, ठीक है। ये मैंने ऐड किया फर्स्ट स्टेप में एक सौ पंद्रह, और जो नंबर डिफरेंस होगा ना दूसरे स्टेप में उनको हम मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये वन वन फाइव था और एंड में क्या लिख दिया फिफ्टी फोर। यहाँ पे आपको कोई एडिशन कुछ नहीं करना है। एक स्टेप में आपने किया वन ज़ीरो नाइन और दूसरे नंबर का डिफरेंस, बड़े वाले का छोटे नंबर के साथ डिफरेंस ऐड किया, और दूसरे स्टेप में क्या किया इंटू नाइन इंटू सिक्स, क्योंकि जो उनका डिफरेंस था। फिर से देखिए एक और क्वेश्चन बताता हूँ, वन वन टू था और इंटू वन वन थ्री था, तो मैंने क्या किया वन वन थ्री के साथ डिफरेंस कितना आया बारह और तेरह, तो ट्वेल्व किया। उसके बाद क्या किया थर्टीन इंटू ट्वेल्व, ठीक है। तो यहाँ पे कितना बना वन ट्वेंटी फाइव, यहाँ पे कितना बनेगा वन फिफ्टी सिक्स। अब देखिए अगर मैं इन दोनों को साथ लिखूंगा इस वाले स्टेप में, इस वाले स्टेप में मैं अगर इन दोनों को साथ लिखूंगा तो देखिए क्या होगा, तो मेरा नंबर कैसा बनेगा one two five one five six. अगर मैं किसी दो डिजिट वाले तीन डिजिट वाले नंबर्स को मल्टीप्लाई करता हूँ तो उनका रिजल्ट ऐसे आता है कुछ। तो यहाँ पे मेरा कितना बन रहा है one two five one five six, तो एक ज़्यादा आ रहा है। तो मैं क्या करूँगा, जो मेरे पास पीछे वाला स्टेप आया था one one three into one one two वाला, तो यहाँ पे मेरे पास क्या बना था वन ट्वेंटी फाइव, और यहाँ पे कितना बना था वन फिफ्टी सिक्स। तो देखिए एक नंबर ज़्यादा आ रहा था, तो मैं क्या करता हूँ ये जो वन है ये इसके साथ ऐड हो जाता है, तो ये क्या बनेगा वन टू सिक्स फाइव सिक्स। फिर से बताता हूँ मैं ये वाले क्वेश्चन, जैसे मेरे पास दिया हो one zero two into one zero three, तो क्या करूँगा मैं, वन ज़ीरो टू प्लस थ्री बना, ये कितना बना वन ज़ीरो फाइव, है ना। और दूसरे स्टेप में क्या होगा, into three into two into two into three, तो ये क्या बना सिक्स। तो यहाँ पे मुझे दो, दो जी, दो डिजिट रखने पड़ेंगे, तो यहाँ पे ज़ीरो लिखा, वन ज़ीरो फाइव ज़ीरो सिक्स, ठीक है। तो अब नेक्स्ट वाले में देखिए, जैसे वन नाइन्टी वन और एट्टी सेवन था, तो नाइन्टी वन और एट्टी सेवन कैसे बनेंगे, हंड्रेड माइनस नाइन और हंड्रेड माइनस थर्टीन। तो हंड्रेड माइनस नाइन जब मैंने किया तो नाइन्टी जो बड़ा नंबर होगा वहाँ पे एडिशन था, तो यहाँ पे क्या होगा, सब्ट्रैक्शन होगा। तो हंड्रेड माइनस थर्टी, जब मैंने नाइन्टी वन में से थर्टीन निकाला तो सेवेंटी एट बचा। अब देखिए नाइन्टी वन और एट्टी सेवन को मल्टीप्लाई कर रहा हूँ मैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखना, जब भी दो डिजिट वाले मल्टीप्लाई होते हैं तो वो कितना नंबर देते हैं हमें, चार डिजिट देंगे, ना कि पाँच ना कि छः। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। जैसे मैं यहाँ पे फिफ्टी इंटू फिफ्टी को मल्टीप्लाई करूँगा तो वो, वो कितना आता है, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, वो चार डिजिट देंगे जब भी दो दो डिजिट वाले मल्टीप्लाई हो रहे हैं। तो इसी चीज़ का मुझे यहाँ पे ध्यान रखना है। तो इसलिए मैंने क्या किया, मैं इसको ऐसे नहीं लिख सकता हूँ सेवन एट वन वन सेवन से। क्यों नहीं लिख सकता हूँ मैं, अगर मैं इसको ऐसे लिखूँगा तो यहाँ पे क्या होगा, ये पांच डिजिट बन जाएगा, जो पॉसिबल नहीं है दो डिजिट को मल्टीप्लाई करने से, दो दो डिजिट को। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, ये नंबर इसमें ऐड करना पड़ेगा। तो ये क्या बना, सेवन नाइन वन सेवन, ठीक है। तो नेक्स्ट वाला है, अब वन वन फोर है और वन, वन वन फोर है और one zero, one one four into ninety four है। तो one one four into ninety four, तो ये थोड़ा ए, एक अलग टाइप का होता है इसमें। तो वन वन फोर था तो इसको इंटू नाइन्टी फोर, तो यहाँ पे क्या आया प्लस फोर्टीन, यहाँ पे क्या आया माइनस सिक्स, प्लस फोर्टीन और माइनस सिक्स आया, ठीक है। तो वन वन फोर था, तो इसमें से मैंने कितना सब्ट्रैक्ट किया माइनस सिक्स, तो ये कितना बना वन ज़ीरो एट, है ना। और फोर्टीन इंटू माइनस सिक्स को मल्टीप्लाई किया वो बना माइनस एटी फोर। तो देखिए अगर यहाँ पे माइनस आ गया है तो मैं इसको डायरेक्ट नहीं लिख पाऊंगा इसमें से, तो हम क्या करेंगे, ये जो वन ज़ीरो एट था, देखिए नंबर एंड में हमारा रिजल्ट कैसे बनेगा, वन ज़ीरो एट था समथिंग समथिंग यहाँ पे कुछ आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे माइनस एट्टी फोर आ रहा है, ठीक है। तो माइनस एट्टी फोर के लिए मुझे यहाँ से वन कैरी करना पड़ेगा, तो मैंने क्या किया यहाँ पे हंड्रेड माइनस सिक्सटीन लिखा, तो कितना बना हंड्रेड माइनस एट्टी फोर लिखा, वो कितना बना सिक्सटीन। तो यहाँ पे सिक्सटीन आ गया और यहाँ पे कितना आ गया सेवन, क्योंकि मैंने एक कैरी किया था। फिर से देखना आप, वन वन नेक्स्ट स्लाइड में आइए, वन वन फोर और ninety four, one one four और नाइन्टी फोर, यहाँ पे कितना बन रहा था वन ज़ीरो एट और यहाँ पे बन रहा था माइनस एट्टी फोर। तो यहाँ से मैंने वन कैरी किया, इस सब्ट्रैक्ट किया इसको, तो one zero seven one six. आप ऐसे ही two zero six into two zero four को कर सकते हो, बस उसमें एक डिफरेंस आएगा। आपकी बेस जब डबल हो रही है, टू हंड्रेड हो रही है, तो वहाँ पे आपको टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा पहले। अगर आपकी बेस थ्री हंड्रेड हो रही है तो पहले थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो गाइज अब एक और चीज़ हमारे पास MULTIPLICATION होती है, जब three three into six six ऐसा नंबर दिया हो, thirty three into sixty six, sixty six into sixty six दिया हो, ऐसा नंबर दिया हो, या फिर हमारे पास नंबर हो triple six into double three, तो ऐसे नंबर्स के लिए कौन सी ट्रिक यूज़ होगी मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए जैसे हमारे पास थर्टी थ्री इंटू थ्री क्या आता है, नाइन। तो हम अपनी कन्वीनियंस के लिए इस ट्रिक को समझने के लिए इसको लिखते हैं ज़ीरो नाइन, ठीक है। अब उसने, उसने मेरे पास दिया हुआ है thirty three into thirty three, तो मैं क्या करूँगा यहाँ पे, देखिए thirty three into thirty three मैंने आपको बताया दो डिजिट, दोनों कितने डिजिट बनाएंगे, चार डिजिट बनाएंगे, तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। Thirty three into thirty nine, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे thirty three into thirty nine thirty three करता हूँ तो यहाँ पे चार डिजिट बनती हैं, ठीक है, बस इतनी बात का ध्यान रखना आपको। तो thirty three into thirty nine, तो मेरा ज़ीरो नाइन आया था, तो यहाँ पे नाइन लिखा और यहाँ पे ज़ीरो लिखा, ठीक है, एक स्टेप छोड़ के यहाँ पे नाइन लिखा, यहाँ पे ज़ीरो लिखा, क्योंकि यहाँ पे दो डिजिट है तो इसलिए मैंने यहाँ पे एक एक का गैप छोड़ दिया। इसमें से माइनस होगा एट और इसमें ऐड होगा वन, तो ये क्या बना वन ज़ीरो एट नाइन। अगर मैं इसी चीज़ को three thirty three into three thirty three करूँगा तो देखिए क्या होगा, जैसे मैंने आपको बताया एक तो ज़ीरो आएगा, नाइन आएगा, वहाँ पे कितना डिजिट एक एक छोड़ा था मैंने, बट यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, तीन डिजिट है ना यहाँ पे, तो मुझे दो छोड़ने पड़ेंगे यहाँ पे दोनों के लिए। तो यहाँ पे कितना आएगा एट, यहाँ पे भी एट क्योंकि सब्ट्रैक्ट करना है और यहाँ पे ऐड करना है, तो वन वन, तो ये क्या बना one one zero eight eight nine. Suppose आपके पास अगर ये वाली MULTIPLICATION भी आएगी तो भी कोई डिफ़िकल्टी नहीं होगी अगर आप इससे करोगे तो। ज़ीरो लिखा, नाइन लिखा, चार, चार डिजिट है ना, तो मुझे तीन यहाँ पे रखने पड़ेंगे, तीन यहाँ पे, eight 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 one one one, ठीक है, तो क्या बना one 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 zero eight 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 nine. तो अब दूसरा वाला है जैसे थर्ट, अब ये तो सेम डिजिट थे, सपोज डिजिट चेंज हो गए हैं, एक में तीन है एक में दो हैं, तो आपको कौन से वाले से करना है, सिर्फ इसी चीज़ से करना, थर्टी थ्री को ध्यान रखना, जो कम होगा ना उस पर ध्यान देना। तो यहाँ पे ज़ीरो बनेगा, यहाँ पे नाइन बनेगा, तो आपको ये चीज़ पता है कि वन और ज़ीरो आता है, तो जो एक्स्ट्रा डिजिट है ना यहाँ पे, इसकी प्लेस पे आप नाइन लिख दोगे बीच में, और कुछ नहीं होगा। जब भी अनइवन होगा तो जो छोटा वाला होगा ना उसी मेथड से आपको करना है। नाइन एट आया, ज़ीरो और वन आया, और जो भी एक्स्ट्रा डिजिट होगी उसकी प्लेस पे नाइन लिख देना है बीच में। तो जैसे यहाँ पे यहाँ पे आपको ऐसे दिया हो thirty three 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 into three three, तो आप क्या करोगे, मैंने आपको बताया यहाँ पे नाइन और ज़ीरो इसको देख के करोगे तो ये क्या बना वन ज़ीरो एट नाइन। अब दो डिजिट एक्स्ट्रा है ना, तो उनकी प्लेस पे नाइन नाइन पुट कर दोगे, तो ये हुआ। अब ऐसे ही है सिक्स इंटू थ्री, तो सिक्स इंटू थ्री क्या होता है एटीन, ठीक है, सिक्स इंटू थ्री एटीन। तो वही मेथड वन और एट, यहाँ से सब्ट्रैक्ट किया सेवन, यहाँ पे ऐड हुआ, तो इसका आंसर क्या आता है टू वन सेवन एट, अगर sixty six into thirty three दिया होगा तो। <clears throat> उसके बाद अगर यहाँ पे ऐसे दिया हो sixty six triple six into three three three, तो इसमें देखिए क्या करना है, यहाँ पे मैंने बताया एट आएगा वन आएगा, कितने डिजिट छोड़ने पड़ेंगे, यहाँ पे भी दो यहाँ पे भी दो, क्योंकि ये दोनों एक जैसे हैं। तो यहाँ पे सेवन, यहाँ पे सेवन, यहाँ पे टू, यहाँ पे भी two, two two one seven seven eight. Suppose अगर आपके पास चार डिजिट वाला आया six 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 into three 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 three, तो क्या करना पड़ेगा, एट वन एक दो तीन, क्योंकि क्यों तीन यहाँ पे छोड़े मैंने, दो क्यों छोड़े सॉरी, क्योंकि यहाँ पे कितने नंबर थे, चार थे, तो मुझे यहाँ पे तीन छोड़ने पड़ेंगे। तो seven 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 two two two, चार थे इसलिए तीन यहाँ पे आएंगे, तीन इनके बीच में आएंगे। अब सपोज अनइवन नंबर्स दिए दे दिए हों, जैसे ऐसे दिया हो six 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 into thirty three, तो मैंने आपको बताया आपको छोटे वाले डिजिट से ही देखना है, तो जिसमें कम डिजिट्स होंगे, तो ये क्या बनेगा वन एट, ठीक है। तो इससे हमारा क्या आंसर आता है टू वन सेवन एट, है ना, एट से माइनस किया, और जो एक्स्ट्रा डिजिट है उसके लिए भी यहाँ पे क्या पुट कर देंगे हम नाइन। तो आप इसको देखिए नॉर्मल MULTIPLICATION से करके देखना, उससे भी यही आएगा। अब सपोज यहाँ पे दिया हुआ है हमारे पास six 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 into thirty three, ये मैंने बताया आपको, यही इसका आंसर आएगा। अब देखिए इसको हम, अगर आपको ये चीज़ समझ नहीं आ रही है तो आप thirty three into thirty three को जो हमारा पुराना मेथड था उससे भी कर सकते हैं। थर्टी प्लस थ्री तो ये कितना बनेगा नाइन नाइन्टी और नाइन्टी नाइन, तो उससे भी आंसर आता है वन ज़ीरो एट नाइन। ऐसे ही आप sixty six into thirty three कर सकते हो, one two one into six into three, ये देखिए कैसे बना, thirty three into sixty six था, तो सिक्सटी सिक्स थर्टी थ्री कैसे बनता है इलेवन इंटू थ्री और sixty six eleven into six, और इलेवन इंटू इलेवन क्या बना वन ट्वेंटी ये वन और सिक्स इंटू थ्री एटीन। तो आप इस इससे भी डायरेक्ट कर सकते हो, बट ये थोड़ा लेंदी पड़ेगा, तो जो मैंने इसमें ट्रिक बताई है वो आप यूज़ कीजिए। तो देखिए ये थी MULTIPLICATION की थोड़ी सी ट्रिक्स। तो गाइज आपको ये लेक्चर काफ़ी लंबा लगेगा, बट ये जो MULTIPLICATION का जो भी मुझे पता था कि MULTIPLICATION जो मैं अप्रोच खुद यूज़ करता हूँ एग्ज़ाम में, जब MULTIPLICATION के क्वेश्चन SIMPLIFICATION में यूज़ करना पड़ता है मुझे, तो ये मुझे काफ़ी हेल्पफुल होती हैं और आई होप आपको भी काफ़ी हेल्प करेगा ये आने वाले एग्ज़ाम में। और इस लेक्चर के रिगार्डिंग जो भी क्वेरीज होंगी आपकी, आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और हमें अदर हैंडल्स पे भी फॉलो कर सकते हैं, INSTAGRAM पे, TELEGRAM पे। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही। थैंक यू।